जय हिंद, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल स्काउटिंग सीखो और सिखाओ में स्वागत है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम मोहम्मद इसराइल। आज मैं आपको बताने वाला हूं द्वितीय सोपान के क्वेश्चन नंबर पाँच के ए पॉइंट को बताऊंगा। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन को मैंने दो पार्ट में बनाया है, यह पहला पार्ट है। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो सबसे पहले आपको मिले। तो इस क्वेश्चन में दिया है कि घावों के बारे में ज्ञान रखें और रक्तस्राव, जलन और झुलसना, मोच, डंक और काटने से निपटने का तरीका जानें। तो शुरू करने से पहले आप सभी स्काउट गाइड रोवर रेंजर को एक बात मैं बता दूं कि आप एक फर्स्ट एडर हैं, डॉक्टर नहीं। यह जो रक्तस्राव, जलन और झुलसने का उपचार आपको बताया जा रहा है, यह नॉर्मल यानी साधारण उपचार विषम परिस्थितियों में करने के लिए बताया जा रहा है। तो जो उपचार आवश्यकता अनुसार हो उसे कर दें और अगर ज़्यादा है तो उपचार करते हुए आप डॉक्टर के पास ले जाएं। तो चलिए शुरू करते हैं। रक्तस्राव। तो रक्तस्राव किसे कहते हैं? रक्तस्राव वह स्राव होते हैं जो शरीर के किसी भाग से ब्लड यानी खून निकलने लगे तो उसे रक्तस्राव कहते हैं। जैसे शरीर के किसी भाग पर कट फट जाना, सर का फूट या फट जाना, किसी नोकीली वस्तु का चुभ जाना इत्यादि कुछ भी हो सकता है जिससे शरीर से खून बाहर निकलने लगे। इसके बाद है ब्लड यानी खून निकलने का उपचार यानी खून रोकने के उपाय। तो ब्लड यानी खून को रोकने के लिए निम्न उपाय होते हैं। नंबर एक, हाथ से दबाकर पकड़ना। नंबर दो, सूती कपड़े से दबाकर पकड़ना व सूती कपड़े से बांधना। नंबर तीन, अगर ज़्यादा ब्लड यानी खून निकल रहा है तो उसे सूती कपड़े से लपेटकर रस्सी से बांधना या बांध देना चाहिए। तो इस तरह से हम रक्तस्राव यानी खून को बहने से रोक सकते हैं। इसके बाद दूसरा है जलन और झुलसना। तो जलन और झुलसना किसे कहते हैं, किस कारण और किन किन चीज़ों से हो सकती है? तो जलन और झुलसना आग से हल्का जल जाना, भाप से जल जाना, गर्म पानी से जल जाना, गर्म लोहे या बर्तन से जल जाना इत्यादि, जिससे जलने व झुलसने के बाद जलन पैदा हो। कभी-कभी जलने और झुलसने के बाद उस जगह पर हम देखते हैं कि पानी सा भर जाता है, जिसे हम लोग अपनी भाषा में फोकचा पड़ना यानी फफोले पड़ना कहा जाता है। अब इसके बाद हम बात करेंगे कि जलन और झुलसने का उपचार कैसे करते हैं। तो जली हुई जगह को ठंडे पानी में डुबो कर रखें या दर्द ठीक होने तक ठंडी सिकाई करें। जलन वाले स्थान को ठंडा होने के बाद उस पर एलोवेरा युक्त कोई लोशन या कोई ऑयली क्रीम या तेल लगाएं।
इससे घाव सूखेगा नहीं, यानी पपड़ी नहीं पड़ेगी और इस तरह आराम मिलता है। जली और झुलसी हुई जगह को कवर करने के लिए ठंडे और हल्के गीले कपड़े से ढकें। अगर त्वचा पर फफोला बन गया है या त्वचा हटाने जैसा पपड़ी हो गया हो तो उसे हटाएं या फोड़े नहीं, क्योंकि यह त्वचा को इन्फेक्शन से बचाता है। अगर यह अपने आप फूट जाता है या हट जाता है तो उस जगह को पानी से साफ कर लें और उस पर एंटीबायोटिक दवा लगा दें। अगर आवश्यकता है तो मेडिकल स्टोर पर मिलने वाली कोई दर्द यानी जलन की दवा लेकर खा लें और लगा लें और उसे डॉक्टर को दिखा लें ताकि अच्छे से ठीक हो जाए और आने वाले समय में कोई दाग धब्बा न रहे, जिससे भविष्य की लाइफ में कोई दिक्कत न हो। तो इस क्वेश्चन का उदाहरण स्वरूप आंसर Description में आपको pdf link मिल जाएगा, आप वहां से देख समझ और लिख सकते हैं। तो दोस्तों, स्काउटिंग से जुड़ी जानकारी देखने, पाने व जानने के लिए आप सभी मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। जय हिंद।